हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class9th बीहाइव की poem the Lakeisleofinnisfree। ये पोएम जो है, ये पोएम लिखी है डब्ल्यू बी यीट्स ने। बहुत ही फेमस पोएम है। और ये जो, ये जो, अ, पोएट हैं हमारे डब्ल्यू बी यीट्स, ये रहने वाले कहाँ के हैं? आयरलैंड के। आयरलैंड एक बहुत ही खूबसूरत देश है, ठंडा देश है, ठीक है, वहाँ के रहने वाले हैं पोएट। तो आइए चलिए पोएम पढ़ने से पहले थोड़ा जान लेते हैं कि पोएम किस बारे में है। अब जैसे कि नाम आपको, नाम में ही आप देख सकते हैं आप, the lake, the Lakeisleofinnisfree। Lake हमारी क्या है यहाँ पे? लेक होती है हमारी झील, ये दिख रही होगी आपको झील, ये रही झील। और आइल क्या है इसके ऊपर? आइलैंड, ये है हमारा, ये हमारा आइलैंड है ऑफ innisfree। अब innisfree क्या है कि innisfree इसके अंदर एक प्लेस है। कौन सी प्लेस है? जहाँ पे जो हमारे पोएट हैं डब्ल्यू बी यीट्स, वो रहा करते थे, उनका गांव है ये, उनने अपना बचपन यहाँ पे बिताया है। ये, ये जगह उनको बहुत प्यारी लगती है। अब गांव तो हम सबको प्यारा होता है, सबको प्यारा होता है गांव, क्योंकि हम सबका गांव बहुत खूबसूरत है। वहाँ पे नेचर है, वहाँ जंगल है, वहाँ नदियाँ हैं, हमको बड़ा अच्छा लगता है वहाँ पे जाना, बड़ा ही पीसफुल लगता है हमको यहाँ पे। तो इस पोएम के अंदर भी जो हमारे पोएट हैं डब्ल्यू बी यीट्स, उनको अपने गाँव की याद आ रही है, innisfree की, ठीक है। तो पोएम का नाम है the Lakeisleofinnisfree। अब देखिए इस, इस पिक्चर के अंदर आप देख सकते हैं, ये वाली पिक्चर देखिए आप, इस पिक्चर के अंदर आप देख सकते हैं कि कैसा एक आइलैंड है। उस पर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, पानी है यहाँ पे, बीच में एक आइलैंड है। तो कोई ऐसी ही जगह है जहाँ पे पोएट जो है जाना चाहता है। This well known poem explores the poet longing for peace and tranquility of innisfree. अभी जो पोएम है, इस पोएम के अंदर जो पोएट है वो बात करता है पीस एंड ट्रैंक्विलिटी की, जो कि इसको कहाँ मिलेगा? innisfree में मिलेगा, ठीक है। पीस यहाँ पे शांति है, ट्रैंक्विलिटी यहाँ पे है, जहाँ की बहुत ही शांत एरिया, जहाँ पे जाके मन बहुत ही ज़्यादा शांत हो जाए, जहाँ पे एकदम शांत माहौल हो, जहाँ पे नींद आए इंसान को, बहुत ही प्यारी नींद आए वहाँ पे। ये ट्रैंक्विलिटी जो है ये बना है ट्रैंक्विलाइज़र से। ट्रैंक्विलाइज़र वो होता है जो किसी को बेहोश, बेहोश करने के लिए लगाया जाता है इंजेक्शन। तो ये एक ऐसी जगह है innisfree जहाँ पे पीस और ट्रैंक्विलिटी है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा शांति है, इतनी शांति है कि आप आराम से सो सकते हो, वहाँ पे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा आपको, बहुत पीस है वहाँ। तो उस जगह की बात कर रहा है, उस जगह की याद आ रही है उसको। A place where he spend lot of time as a boy, this poem is a lyric. तो ये प्लेस क्या है? ये प्लेस वो जगह है जहाँ पे उसने अपने बचपन की सारी की सारी उम्र उसने जहाँ बिताई है, वो जगह उसको बहुत ज़्यादा प्यारी है। जाहिर सी बात है जहाँ भी आप अपना चाइल्डहुड, आपका बचपन बीतता है, वो जगह आपको बहुत प्यारी लगती है। और ये जो पोएम है, ये पोएम क्या है? ये पोएम एक लिरिक है। This poem is a lyric. Lyric का मतलब है ये एक सॉन्ग के रूप में है।
लिरिक का मतलब है ये पोएम जो है, ये पोएम एक सॉन्ग के रूप में, ठीक है। तो चलिए आइए इस पोएम को हम स्टार्ट करते हैं। I will arise and go now and go to innisfree. अब देखिए इसमें जो हमारा पोएट है वो शायद कहीं शहर में बैठा हुआ है और उसको कहाँ की याद आ रही है, उसको innisfree की याद आ रही है। तो वो कह रहा है कि I will arise and go now, मैं अब उठूँगा और अब मैं जाऊँगा। कहाँ जाऊँगा मैं? मैं innisfree में जाऊँगा। ये innisfree क्या है? ये देखिए, ये जो आपको आइलैंड ऊपर दिख रहा है ना, ब्लू ब्लू आपके लेफ्ट, लेफ्ट ऊपर जो आपको एक कॉर्नर में फोटोग्राफ दिख रही है, यही वो जगह है। मैं वहाँ जाऊँगा। And a small cabin build there of clay and wattles made. और वहाँ जाके क्या करूँगा? वहाँ पे जाके एक कैबिन बनाऊँगा। कैसा कैबिन बनाऊँगा? ऐसा कैबिन बनाऊँगा। वहाँ पे जाके, अ, क्ले से, वैटल एंड लकड़ियों से एक अच्छी सी बढ़िया सी एक कैबिन बनाऊँगा नेचर के बीच में। ये फोटो देखिए आपको दिख रहा होगा, ऐसा कैबिन वो बनाएगा। Nine beans row will I have there. और क्या करेगा वहाँ पे वो? वहाँ पे वो, वहाँ पे वो बीन्स उगाएगा। ये देखिए आपको नीचे दिख रहा होगा, ये, ये, ये वहाँ पे जाके वो ऐसे बीन्स उगाएगा, ऐसे रो में उगती हैं बीन्स, पता है ना बीन्स की सब्जी आपने खाई होगी, वही वाली बीन्स है ये, वो उगाएगा वहाँ पे। A hive for the honey bee, और वो बीन्स उसको खाने के लिए मिल जाएगी। And a hive for the honey bee, और उसको हनी कहाँ से मिल जाएगा? बी हाइव से। ये हनी बी का हाइव है जिसमें से शहद निकलता है, यहाँ से वो क्या मिल जाएगा उसे? शहद मिल जाएगा। And live alone in the be loud glade, और वो क्या करेगा? वहाँ जाएगा उस आइलैंड के ऊपर और वहाँ जाके बिल्कुल अकेला रहेगा बी लाउड ग्लेड में। बी लाउड ग्लेड का मतलब है यहाँ पे ऐसी एक देखिए खूबसूरत सी जगह दिख रही है आपको, जहाँ घास उगी हुई है, रास्ता है, यहाँ मधुमक्खियाँ घूम रही हैं, मधुमक्खियों की आवाज़ आ रही है। कभी गए होंगे आप किसी जगह में, किसी पार्क में या पहाड़ी इलाकों में, तो वैसा ये इलाका है। वहाँ पे अकेला रहेगा, वहाँ पे क्या हो रहा होगा? बी लाउड, यानी मधुमक्खियों की आवाज़ आ रही होगी। और ग्लेड हम कहते हैं ऐसे खुले इलाके को जहाँ पे ऐसे घास उगी हुई रहती है, दिख रहा होगा आपको इस फोटोग्राफ में। चलिए आइए, ये इसका फर्स्ट स्टैंजा था, आप चलते हैं इसके सेकंड स्टैंजा के ऊपर। And I shall have some peace there for peace come dropping slow. जैसा कि हमने पहले ही बात किया था कि पोएट को क्या चाहिए, पोएट को पीस चाहिए, उसको, उसको अपने गांव की याद आ रही है, उसको अपने जहाँ वो रहता था, जिस आइलैंड पे, जिस जो जगह है innisfree, उसको वहाँ की याद आ रही है। तो वो क-, उसको क्योंकि शहर में रह रहा है, शहर में पीस होता नहीं। जैसे कि आप लोग दिल्ली में रह रहे हो, आप जानते हो यहाँ पे कितना शोर शराबा है, पॉल्यूशन है, बीमारियाँ हैं, क्या क्या नहीं है यहाँ पे। तो पीस है क्या यहाँ पे? नहीं, हर आदमी परेशान है यहाँ पे। इसलिए वो, उसलिए क्या कर रहा है, उसको, उसको innisfree की याद आ रही है। और वो कह रहा है I shall have some peace there, मतलब मैं वहाँ जाऊँगा और मुझे वहाँ पीस की प्राप्ति हो जाएगी, मुझे शांति की प्राप्ति होगी। For peace comes dropping slow, क्योंकि जो पीस है वो बिल्कुल आराम से उसकी अनुभूति होती है, एकदम से आपको शांति नहीं मिल जाती, उसकी अनुभूति बहुत धीरे धीरे होती है पीस की। और पीस क्यों मिलेगा उसको? क्योंकि वो वहाँ जाके उस आइलैंड के ऊपर जो innisfree है, उस जो लेक के बीच में जो आइलैंड है, वहाँ जाके अकेला रहेगा, अकेला अपना घर बनाएगा, वहाँ सब्जियाँ उगाएगा, है ना, सब कुछ अपना खुद करेगा, एक तरह से आत्मनिर्भर हो जाएगा वो। वहाँ कोई उसको परेशान करने नहीं आएगा, कोई उसको व्हाट्सअप कॉल नहीं करेगा, कोई उसको फ़ोन नहीं करेगा, कोई उसको दुनिया की परेशानी बताने नहीं आएगा, अकेला रहेगा, एकदम मस्त रहेगा। इसलिए वो कह रहा है मुझे वहाँ पीस मिल जाएगा, क्योंकि शहर में बहुत परेशानी है। और प्री पीस कैसे आता है? For peace comes dropping slow, dropping from the veils of the morning. और वो कह रहा है पीस जो है धीरे धीरे आता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक लाइन यूज़ हुई है, dropping from the veils of morning. अब जब वो जैसे ही वो ये यहाँ व्हील्स का मतलब होता है बुरखा, जो व्हील है ये व्हील्स का V E I L S, इसका मतलब होता है बुरखा, जिससे कि औरत अपना चेहरा ढकती है। तो अब आपने देखा होगा जो सुबह सुबह का टाइम होता है पहाड़ी इलाकों में, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे सुबह सुबह का कुछ ऐसा माहौल होता है कि वहाँ पे देखिए आपको ये ऊपर लेफ्ट कॉर्नर में आपको फोटोग्राफ दिख रही होगा, दिख रहा होगा एक, इसमें एक बढ़िया सा एक आपको जंगल दिखाई दे रहा है, पहाड़ी इलाका है, आपको हल्का हल्का सा मिस्ट दिखाई दे रहा है, बादल दिखाई दे रहे हैं। तो क्या होगा, सुबह सुबह की जो मॉर्निंग होती है ऐसी जगहों पे बहुत ही खूबसूरत होती है। तो उसी को यहाँ पे पोएट ने बहुत ही बढ़िया से बिल्कुल पोएट्री में अच्छे से इसको डिफाइन किया है। Peace comes dropping slow, dropping from the veils of the morning, यानी जब वो सुबह सुबह की धुंध देखेगा, सुबह सुबह का वो जो माहौल होता है, जब हल्की हल्की जो छाई होती है, बड़ा खूबसूरत नज़ारा होता है अगर आप किसी जंगल में हैं तो उसको देख के उसको पीस मिलेगा। Veils of the morning to where the cricket sings, और वो सुबह सुबह का टाइम होता है जब हल्की हल्की धुंध होती है, आपके सामने जंगल होता है, प्यारी प्यारी घास होती है, वहाँ पे जो क्रिकेट होता है वो सिंग कर रहे होते हैं, क्रिकेट कीड़े होते हैं एक तरह के। ये देख लीजिए, ये, ये, ये जो है ये है हमारा क्रिकेट। और जो ये सुबह का हमने टाइम बताया था आपको, ये व्हील्स ऑफ द मॉर्निंग धुंध छाई हुई, वो ये वाला है, और ये क्रिकेट है। देखा, ये भी झींगुर कहते हैं इसको हिंदी में, ये गाते रहते हैं। आपने देखा होगा आज, आज बारिश का मौसम चल रहा है अभी, तो आपने देखा होगा झाड़ियों में इनकी बहुत टर अजीब अजीब सी इनकी एक आवाज़, अलग सी आवाज़ होती है, बड़ी खूबसूरत सी वो आ रही होती है, तो वो भी सुनाई देगी। इस, ये सुन के इसको क्या मिलेगा, उसको पीस मिलेगा। There midnight all a glimmer. अब देखिए वहाँ की सुबह की बात कर ली इसने, सुबह को देख के भी इसको पीस मिलेगा। अब वहाँ की रात कैसी होगी, देयर मिडनाइट ऑल ग्लिमर। देखिए वहाँ की रात कैसी होगी, ऐसी होगी, वहाँ की रात ऐसी होगी। अब आपने देखा ही होगा जंगल के अंदर कितनी खूबसूरत दिखाई देती है रात, कोई लाइट पॉल्यूशन नहीं, कोई नॉइज़ पॉल्यूशन नहीं, पेड़ दिखाई देते हैं साफ साफ, चांद तारे, बिल्कुल एकदम जगमगाता हुआ आसमान दिखाई देता है। अगर आप कभी जंगल के अंदर आप कभी रात बिताई हो या आपका गांव ऐसी जगह हो जहाँ जंगल हो, तो ये कह रहा है वहाँ की मिडनाइट कैसी होगी, ग्लिमर होगी। ग्लिमर मतलब होता है बिल्कुल एकदम शाइनी होगी, आसमान में तारे टिमटिमा रहे होंगे।
उसको भी देख के इसको पीस मिलेगा। And noon a purple glow, और वहाँ की दोपहर कैसी होगी? बिल्कुल ऐसी होगी। देखिए इस वाले फोटोग्राफ में आपको दिख रहा होगा वहाँ की दोपहर कैसी होगी, पर्पल ग्लो। देखिए तो ये फोटोग्राफ ही इतना खूबसूरत है, आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी पीसफुल जगह है वो, जिसके बारे में पोएट बात कर रहा है। And evening full of linnet wings, और वहाँ की इवनिंग कैसी होगी? वहाँ की इवनिंग होगी बिल्कुल लिनेट, लिनेट, लिनेट एक तरह की बर्ड होती है। देखो ये वाली फोटोग्राफ आपको दिख रहा होगा, ये है हमारी लिनेट बर्ड। ये गौरैया जैसी एक चिड़िया होती है, लेकिन थोड़ी सी अलग होती है उससे, उससे। तो पोएट कह रहे हैं वहाँ की शाम ऐसी होगी, वहाँ पे खूब सारे लिनेट्स घूम रही होंगी, गा रही होंगी। अब देखिए पोएट इतने ब्यूटीफुल तरीके से पोएट ने डिफाइन किया है इन सब चीज़ों को, इतनी ब्यूटीफुल वे में उसने प्रेजेंट किया है कि पढ़ते ही सामने हमारे दिमाग में एक दृश्य बन जा रहा है, बड़ा खूबसूरत दृश्य बन रहा है। ये पोएम पढ़ के बड़ा ही इंसान नेचर के करीब चला जाता है, बहुत खूबसूरत पोएम है। चलिए इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं अब। नेक्स्ट स्टेंजा, ये तो हमारा सेकंड स्टेंजा था, अब थर्ड स्टेंजा करते हैं इसका। I will arise and go now for always night and day. अब देखिए दोबारा जो पोएट है वो कह रहा है कि नहीं, अब मैं जाऊंगा यहाँ से। I will arise and go now, मैं अब यहाँ से उठूंगा और मैं जाऊंगा, मैं पक्का जाऊंगा। For always night and day I hear lake water lapping with low sounds by the shore. वो क्यों जाएगा? क्योंकि उसको दिन और रात वहाँ की याद आ रही है। इसको अपने उस गांव में जो वो Lakeisleofinnisfree है, वहाँ पे जो लेक है उसमें जो पानी है वो कैसे, अ, लैप करता हुआ किनारे तक आता है। ये देखिए आपको फोटोग्राफ दिख रही होगी, ये वाला फोटोग्राफ देखिए कैसे इसमें लेक का जो पानी है किनारे पे कैसे, अ, लहर बन के आके टकरा रहा है, कितना खूबसूरत नज़ारा है। वही इसको याद आ रहा है बार बार। कब कब याद आ रहा है? दिन में याद आ रहा है, रात में याद आ रहा है, बार बार इसको याद आ रहा है। उसको यहाँ तक कि उसको वो साउंड भी सुनाई दे रहा है, तो उसको बहुत प्यारा लग रहा है वो, इसलिए वो कह रहा है मैं जाऊँगा वहाँ पे। While I stand on the roadway और ऑन the pavement grey. और देखिए अब यहाँ पे जो आखिरी हमारी जो ये लाइन है थर्ड स्टेंजा की, उसमें कह रहा है कि मैं इस शहर के रोड वे पे यानी फुटपाथ पे, रोड पे कहीं भी खड़ा होता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने गांव में innisfree में खड़ा हूँ, उस झील के, उस लेक के किनारे जहाँ पे पानी जो है मेरे पैरों में आके लग रहा है। देखिए कितना खूबसूरत, सोच के कितना खूबसूरत लगता है। I hear it in the deep heart's core. ये कह रहा है शहर में भी खड़े होके मेरे को वैसे लगता है कि मैं उस अपने लेक के किनारे खड़ा हूँ और मेरे दिल के अंदर उस लेक की आवाज़ जो है वो उत्पन्न हो रही है। तो यहाँ पे हमारी पोएम जो है यहाँ पे ख़त्म होती है। ये पोएम जो है ये लिखी है williambutleryeats ने। अब चलिए अब हम इसकी थोड़ी, अ, फिगर ऑफ स्पीच देख लेते हैं, इसकी राइम स्कीम देख लेते हैं, कौन सी राइम स्कीम है इस पोएम के अंदर।
देखिए, अ, राइम स्कीम जो है इस पोएम के अंदर वो पूरी की पूरी सेम है। राइम स्कीम इसके अंदर फॉलो हो रही है ए बी ए बी। पूरी पोएम के अंदर जो राइम स्कीम है वो है ए बी ए बी। ये देखिए, innisfree, मेड, बी, ग्लेड, ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी, ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी। पूरी पोएम में सेम ही फॉलो हो रहा है। अब इसमें कौन कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है, अब ये देखिए, पहली तो है इसके अंदर एलिट्रेशन। एलिट्रेशन होता है रेपिटेशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड, तो इसके अंदर कॉन्सोनेंट साउंड भी रिपीट हो रहे हैं। फिर हमारे इसके अंदर रेपिटेशन भी हो रहा है इसके अंदर, है ना, इस पोएम के अंदर रेपिटेशन भी है। एक ही I will arise and go now, ये पहले स्टेंजा में भी यूज़ हुआ है, इसके बाद वाले, अ, लास्ट स्टेंजा के अंदर भी यूज़ हुआ है ये, है ना। अब इसमें अब आप आते हैं इसके सेकंड स्टेंजा पे। सेकंड स्टेंजा में देखिए व्हील्स ऑफ द मॉर्निंग। अब यहाँ क्या है, यहाँ क्या हुआ है, यहाँ पे मॉर्निंग को पोएट ने पर्सोनिफाई किया है, उसने एक पर्सन बना दिया, मॉर्निंग को एक नकाब पहना दिया। और नकाब, ये नकाब जो होता है, बुरखा जो होता है, वो कौन पहनता है, वो औरत पहनती है। तो यहाँ पे मॉर्निंग को क्या किया उसने, पर्सोनिफाई किया है। तो यहाँ पे हमारा कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, पर्सोनिफिकेशन है यहाँ पे। और यहाँ पे मेटाफर भी है, देखिए मेटाफर में इनडायरेक्ट कंपैरिजन होता है, तो यहाँ पे कंपैरिजन भी है, मेटाफर भी है यहाँ पे, है ना। चलिए हमारी, अ, फिगर ऑफ स्पीच भी हो गए, राइम स्कीम भी हो गई। So that's all for today. Please like and subscribe. Bye bye.